How to hide post from someone on Facebook. So इस मेथड एंड प्रोसेस को फेसबुक में किस तरीके से अप्लाई करना है और अपने पोस्ट को किसी भी समवन से किस तरीके से हाइड करके रखना है फेसबुक पर। बेसिकली ये जो टॉपिक है ये स्पेशली फॉर में बिगिनर्स के लिए कवर कर रहा हूँ और मोस्टली फीमेल यूज़र्स के लिए कवर कर रहा हूँ, बिकॉज यहाँ पर फेसबुक आज के टाइम में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर और ग्लोबल यूज़ होने वाला एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है। तो फेसबुक और जो भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म होता है, जब भी वो फेमस होता है, जब भी पॉपुलर होता है, तो सीधी सी बात है उस पर फेक अकाउंट्स क्रिएट करने वाले और उस अकाउंट को हैक करने वाले और अकाउंट के साथ में मिस यूजेस करने वाले यूज़र्स भी फेसबुक पर होते ही होते ही है। और ये आज के टाइम में तो बहुत ही ज़्यादा पॉसिबल हो चुका है। तो ऐसे केसेस में कोई भी अननोन यूज़र जो आपके फ्रेंड लिस्ट में ऐड नहीं है तो वो भी आपके पोस्ट को विजिट करके देख सकता है अगर आप उसे पब्लिकली सेट करते हैं तो। तो ऐसे में इस टाइप के जो यूज़र्स होते हैं उनसे अपने अकाउंट को पूरी तरीके से सेफ रखना है, बिकॉज अपना जो पोस्ट है मोस्टली बेसिस पे पब्लिकली आपको सेट नहीं रखना है अगर आप अपने अकाउंट को लेके, अपने प्राइवेसी को लेके एकदम सेफ एंड सिक्योर है तो। तो यहाँ पर ये मोस्टली जो बिगे जो ये जो मिस्टेक्स है ये बिगिनर्स ही करते हैं, तो इसलिए जो टॉपिक है बिगिनर्स के लिए कवर करो। तो यहाँ पर अपने पोस्ट जो भी फेसबुक पर आप अपने पोस्ट को अपलोड करते हैं तो उसे आप एक तरीके से हाइड ही रख सकते हैं, हाइड ही आपको रखना बेटर होता है जिसमें आपकी सेफ्टी एंड सिक्योरिटी है। तो आप चाहे तो अपने फेसबुक के पोस्ट को हाइड करने के लिए फेसबुक के वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं, लेकिन उसमें थोड़ा लॉन्ग प्रोसेस होता है। तो एकदम शॉर्टकट वे में आप इस मेथड को अप्लाई करना चाहते हो तो आप फेसबुक की जो ऑफिशियल एप्लीकेशन ऑफ फेसबुक, तो इस पर यहाँ पर आप विजिट करके अपने फेसबुक के पोस्ट को हाइड कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने फेसबुक के ऐप में लॉगिन हो जाना है। लॉगिन होने के बाद आपको यहाँ पे इस वाले आइकन पर क्लिक करना है। देन यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको ऑप्शन मिलेगा setting and privacy, just click on that and then उसके बाद सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक करना है। देन उसके बाद यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करना है, स्क्रॉल डाउन करना है, प्राइवेसी का आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा एंड देन फर्स्ट नंबर पर प्राइवेसी सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा, जस्ट क्लिक ऑन दैट। अब उसके बाद यहाँ पर आपको एक वाला ऑप्शन मिलेगा, एक्टिविटी वाले सेटिंग्स में आपको एक ऑप्शन मिलेगा Who can see your future post, as you can see। तो ये डिफ़ॉल्ट बेसिस पे पब्लिक ऑप्शन पे सेट होगा, जिसे आपको टैप करना है और उसके बाद यहाँ पर आपको कई सारा ऑप्शन मिलेगा, public, friends, friends except, specific friends and only me. तो यहाँ पर मैं कुछ अलग-अलग सेटिंग्स हैं, तो यहाँ पर अगर आप चाहते हैं कि आपके जो फेसबुक के पोस्ट है वो सिर्फ आपके फेसबुक के फ्रेंड लिस्ट में जो भी आपके फ्रेंड्स ऐड है वही देखें, तो आपको फ्रेंड्स ऑप्शन पे सेट करना है। अगर आप चाहते हैं कि आपके फेसबुक की जो भी पोस्ट है वो आपके फेसबुक के फ्रेंड लिस्ट में से सिर्फ वही फ्रेंड्स देखें जो आपके साथ कॉन्टैक्ट में रहते हैं, तो आपको यहाँ पर स्पेसिफिक फ्रेंड्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। और अगर आप चाहते हैं कि आपके जो फेसबुक के पोस्ट है वो कोई भी ना देखे, चाहे वो आपके फ्रेंड लिस्ट में ऐड हो या नहीं हो, कोई भी ना देखे, सिर्फ आप देखें, तो ऐसे केसेस में आपको यहाँ पर ओनली मी वाला ऑप्शन चूज़ कर लेना है, जिससे कि आपकी जो फेसबुक की पोस्ट है वो आपके अलावा और कोई भी नहीं देख पाएगा। तो इससे क्या है कि आपका जो फेसबुक अकाउंट है वो एक तरीके से बहुत ही ज़्यादा सेफ एंड सिक्योर होता है। तो जब बात चल रही है सेफ्टी एंड सिक्योरिटी की, तो यहाँ पर आपको और भी सेटिंग्स है, जैसे कि आप अपने फेसबुक अकाउंट को कम्प्लीटली प्राइवेट रखना है। और इसी लाइन में आपको फिर से एकदम एंड में जाना है, स्क्रॉल डाउन करके आपको यहाँ पर एक और दो सेटिंग्स मिलेगा जिसको भी आपको प्राइवेट करके रखना है। तो फर्स्ट है who can look up your email address and who can look up your mobile number. तो ये दोनों भी ऑप्शन आपको डिफ़ॉल्ट बेसिस पे पब्लिक सेट होगा, इसे आपको प्राइवेट कर देना है, बिकॉज ये वाला जो ऑप्शन है ये आपको किसी के साथ भी शेयर नहीं करना है। बिकॉज जब भी कोई अननोन यूज़र आपके फेसबुक प्रोफाइल पर विजिट करता है तो वो सिर्फ तीन चीज़ देखता है। फर्स्ट आपका फेसबुक प्रोफाइल फ़ोटो, सेकंड कि आपने कोई ईमेल आईडी से अपडेट किया है कि नहीं, थर्ड आपने कोई मोबाइल नंबर अपडेट किया है कि नहीं। तो ये तीन चीज़ कोई भी यूज़र आपके फेसबुक अकाउंट में ज़रूर चेक करता है विजिट होने के टाइम। तो ये तीनों भी चीज़ आपको, ए, प्रो-, प्रोफाइल फ़ोटो को तो आप एक तरीके से हाइड नहीं कर सकते, बट जो ईमेल आईडी है और जो मोबाइल नंबर है उसे आप इजीली हाइड कर सकते हैं अगर आपने अपडेट किया है तो। तो इसके लिए आपको फिर से उसी वाले ऑप्शन में आपको डाउन साइड में ऑप्शन मिल जाएगा ईमेल आईडी को हाइड करने का, इस पर क्लिक करना है एंड देन उसके बाद यहाँ पर आपको ओनली मी पे इसे सेट कर देना है लाइक दिस. बैक आना है, अब यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा मोबाइल नंबर को हाइड करने का, इस पर क्लिक करना है और यहाँ से इस वाले ओनली मी वाले ऑप्शन पे सेट कर देना है। दैट मीन्स आपका मोबाइल नंबर और आपका ईमेल आईडी दोनों भी हाइड हो चुका और फेसबुक के पोस्ट को हाइड करने का मेथड मैंने ऑलरेडी बता दिया है। तो ये सारे के सारे एक तरीके से इंपॉर्टेंट सेटिंग्स है जो आपके फेसबुक अकाउंट को सेफ एंड सिक्योर बताता है और आपकी प्राइवेसी को पूरी तरीके से प्राइवेट रखता है। But this is the way to hide your Facebook post from someone on Facebook.